वेलकम टू माई यूटूब चैनल बबलू पिंडरहाट आए दोस्तो एट आप फोटो सॉप सी एस थ्री में फोटो एडिटिंग कैसे करते हैं चलिए दोस्तो चलते हैं कम्प्यूटर में फोटो सॉप खुलें जिस फोटो को आपको दोस्तो एडिटिंग करना है उस फोटो को सिलेक्ट करें जैसे हम एडिटिंग करेंगे अचका यह हम बेक्ग्राउंड इसका पासपोर्ट साइज का फोटो बनाएंगे दोस्तो पासपोर्ट फोटो बढ़ाने के लिए सबसे पहले हम मुवाइल से जो फोटो कीचे हैं उसका रिजूलेशन बढ़ा लेते हैं यह है रिजूलेशन तीन सो मिनिमम रखते हैं यह रिजूलेशन बढ़ गया अब देखते हैं इसका इसका बेक्गराउंड पहले इसको फेस को साप करते हैं क्लीन करते हैं जो धुंदलापन थोड़ा थोड़ा बून बून जैसा दिखाए देता है उसको क्लियर करेंगे फोटो को थोड़ा सीधा कर लेते हैं उसके बाद दोस्तो अपलाई करते हैं अपलाई करने के बाद क्रॉप करते हैं दोस्तो जीतना फोटो जरुरत है हाप फोटो चाहिए तो हाप के लिए पहले क्रॉप करेंगी उसके साइज की हिसाब से थोड़ा सा बड़ा छोड़ेंगे क्रॉप कर लिए उसको ओताई दोस्तों फोटो को यह च्छूम करते हैं यह करने के बाद इसको एक software होता है अनुराक प्रो दोस्तों यहां से light कम या ज्यादा कर सकते हैं yellow, red, green जो भी आपको फोटो में जैसे आपको suitable अपको हिसाब से लगे उस फोटो को coloring कर लीजिएगा उसके बाद एक्जेस्ट करने के साथ दोस्तों अब आते हैं उसको थोड़ा सा हम फेस पर ध्यान देंगे फेस इसको थोड़ा क्लीन करेंगे इसका अनुराक फोटो सब्सक्राइब आता है दोस्तों उस software को open करेंगे उस software से हम जाएंगे अपका ये तूल में तूल के बाद यहां हम थोड़ा लाइट बढ़ेगा लाइट से ये थोड़ा सा लाइट को बढ़ाते हैं उसके बाद ये अनुराग प्रो में हम फेस को थोड़ा दोस्तों साप करते हैं दोस्तों फेस को साप करेंगे जूम करेंगे जूम करने के बाद ये अच् इसको थोड़ा थोड़ा घसेंगे जिसे घसेंगे जहां जहां यह ब्रज लेके घसेंगे वही जाके दोस्तों यह साफ हो जाएगा क्लीन हो जाएगा जो बूंद बूंद थोड़ा सा नजर आता है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा दोस्तो इसी तरह से धीरे धीरे पुरा सरीर में साप करेंगे जहां जहां नजर आता है जहां हम लोग को लगता है इसको भी करते हैं यह थोड़ा बूंद बूंद जिसे धु जोस्तों हो पिसकते फिर आपके दिखहाई है इसको हम लोग साप करते हैं सब करने के lesa अपने हिसाब्स started सब्क्रेशालाइब में अापको अछ्छा लेजयेगा इस सब्सक्राइब लग Grade आपके फोने के बाद हम लोग इसकी सबिगाने हें इसको अब Ctrl सब्सक्राइब दोस्तों साफ हो गया अब साफ करने के बाद दोस्तों टूल पर जाएंगे यहां हाथ वाला इसमें हम बाल को थोड़ा ब्लैक करेंगे ब्लैक करने के लिए थोड़ा साइज को छोटा करेंगे इसको जूम करके थोड़ा सा गुमाएंगे बाल में बाल में इस भूल यदि ह drawn by ओसके बाद दोस्तों आता है अब इसको हम लोग में अप मशने को हो डिए सक अधे करते हैं इसको ड्रेंगे और सिलेक्ट करते हैं गौह आद करते हैं दोस्तों इसको ड्रेंग। प्रॉप करने वाधे इसको बड़ा करेंगे बड़ा करने के दोस्तों इसको थोड़ा जूम करेंगे, जूम करें to pounds T seront aust to sagtutz के साथ प्रॉझ माउस से подпис Christians नीछे के और आउपर के और करेंगे जूता बड़ा होगा तदे के दोस्तों सप स्कोजैसे आप लोग पर क्लिक करेंगे तो आटामेटिक स्लेक्ट हो जाएगे स्लेक्ट होने के बाद दोस्तों इसको हम काटेंगे काटने के लिए दोस्तों टूल पर जाना पड़ेगा वो टूल थोड़ा जूम कर लेते हैं जूम करें अच्छा आएगा जिसे यहां से भी जूम कर सकते हैं सौट काट से जूम करें, ctrl, प्लस माइनश से जूम in जूम आउट होगा दोस्तों ये टूल लिए, टूल से इसको काटेंगे, बेक ग्ग्राउंड को चेंज करेंगे दोस्तों, बेक ग्राउंड को चेंज करने के लिए हम जूम करने के लिए धोड़ा-थोड़ा करके, जैसे सरीर और बेक्ग्राउंड का अलग हिस्सा है, उतहां जूम कर लेते हैं, जूम करने का बाद दोस्तों, इसको थोड़ा सा, हम नजदीक से काटेंगे, अच्छा से काटेंगे, ये दोस्तों आपको खाली जल्दवाजी में, हम जल्दी से बताने के लिए, ये जल्दी-जल्दी कर हम थोड़ा वर यहांसे कीजियेगा दोस्तो कि किसी तरा के कोई दिक्वत नहीं हो अगर समझ में नहीं आए तो प् 먹न कर लेजेगा दोस्तों or चैनेलNTर को बिल्कुल subscribe कर लेजे दोस्तों like कीजिये बेक्ग्राउंड किशेर किजिएगा दोस्तों मेहनत से बनती है बहुत जोरों से मेहनत करना प्रता है आप लोग को अभी आसान हो सकता है सिखने में ताके आप लोग अच्छे से अच्छे फोटो बना पाएं एडिटिंग कर पाएं जूस्तों धृद्री ऐसे काटने के कलता तो इसकी लिए हमको काटना पड़ेगा जैसे– जैसे उसका शरीर है, शरीर हाँ, कपड़ा ठीक से हम os. काटेंगे धीरे– धीरे करके काटेंगे पूरा तरफ इसको भी काटने के बाद दोस्तों आप अराम से काटिएगा थोड़ा जल दी जल्दी काट रहे हैं थोड़ा से इधर उच नीच हो सकता है दोस्तों पूरा वीडियो देखे लास्ट तक देखे इसकीब ना करें इस वीडियो को फोटो सब एडिटिंग कैसे करते हैं फोटो एडिट करने के लिए आपको लास्ट तक देखना जरूरी है दोस्तों या तो इसकीब कर देंगे तो गारें के एपड़ में जसाइज और देख सक्ते हैं काटने के बाद जूम करने के बाद काटियेगा ताके अच्छे से अच्छे नजर съए से दीरी धिर。」 कान के बाल काते कां से धिरी-धिरे कर कर से देरे धिरी कर के आप लोग काटेंगे ताकि आप लोग को आसानी हो तो बैग बटन कीबोर्ड में जो बैग बटन है उससे अब जितना बार प्रेस करेंगे उतना एक इस्टेप करके बैग होगा तो दिखिए दोस्तों धीरे धीरे नजदी की हम काटते हैं काटने के बाद ऐसे काटेंगे इसको बाद पूरे कोई भी सींद हो या आट ऩूरे करेंगे तो इसको अच्छे से काट लेते हैं इसको कटर है तुल सेलेक्ड करने घूर्ट करते हैं अच्छे से हमें लोग बैगेग्राउंडे चेंज करेंगे पूरा एसंदियो मई पासपोर्ट साइज का फोटो या फूल फोटो भी आप बना सकते हैं किये थे वही पर connect कर देते हैं यह कड़ गया अब इसको दोस्तों background हटाने के लिए control x बटन दवाएंगे keyboard में control x लेयर में गिये दोस्तों control x किये background चेंज वा तो दिखिए दोस्तों background पुरा white हो गया है जो पेज लिए थे वहई पेज यहाँ बाकी छूड़ा सा रह गया इसको अलग से काटते हैं गुरा एसरह से जूम करके आप अलग से काट सकते हैं यह से यह से यह च्छपा से बुचा हुआए तो इसको हम काटते दोस्तों हम इसको जूम करेंगे जूम करने को थोड़ा सा नजदीक से हम जूम करके काटेंगे इसको भी इसको भी काटने के बाद दोस्तों हम पूरा काट लेते हैं पूरा काटने के बाद दोस्तों सीप के साथ ये होगा और ये स्पेस बटन से हाथ आएगा फिर इसी तरह स कुलर स्लेक्ट परेंगे रिश्वेक को न मैसे अब को अच्छा लग है शोरी यह हम ऐसके को सब्सक्राइब दोस्तों अबैक्ग्राउन क्वाइब दोस्तों आ जोग माता है किसा करनी को छेक्षाफ करते हैं बैक्डाइब दोस्तों ग इसको पर हम क्रॉॉप करतें क्रॉफ तूल में जाते जाने चातें है तक पर हम क्रॉफ करेंगे जिसे यहां थ्वागी था यहां दीए तरनी हम दीने को आद इसको क्रॉप कर देंगे क्रॉप नहीं दोस्तों इसको घुमा लेते हैं दोस्तों फोटो को घुमाने के लिए फोटो सिलेक्ट करते हैं फोटो सिलेक्ट करने के बाद हम रोटेट पे जाएंगे यह रोटेट हो जाएगा यह रोटेट हो गया उल्टा इसको बेक करते हैं बे राइट चेंज होने के बाद दोस्तों इसको साइज की हिसाब से हम पासपोर्ट साइज क्रॉप करेंगे जिसे ही क्रॉप करेंगे दोस्तों साइज देख लेते हैं कि इधर इधर उधर आगे पीछे उपर नीचे कर लेते हैं क्रॉप कर लिए दोस्तों क्रॉप करने के बाद इसको दोस्तो हम थोड़ा सा आप डाउन आप लेप्ट और आप करेंगे और डाउन और राइट करेंगे दोस्तो बेक ग्राउंड बॉर्डर यह बॉर्डर जैसे देख रहे हैं इसको हम बेक करेंगे एक स्टेप एक स्टेप बेक करने के लिए दोस्तो हम यहां से भी कर सकते वाइड बैलन्स इसको थोड़ा आगे पिछे करके लाइट को बढ़ाते हैं लाइट बढ़ाने के लिए दोस्तो इसको थोड़ा सा हम फिर से इसको जूम आउट जूम उन करके इसको उपर डाउन उपर डाउन करके इसको बॉर्डर बनाते हैं बॉर्डर बनाने के लिए दोस्तो इसको क्रॉप करते हैं बॉर्डर बन गया देख सकते हैं दोस्तों आपको side side में border बन गया है, आसानी से कोई दिक्कत नहीं है, border बनाने के दोस्तों अब ये हमारा पुरा रेडी हो गया है, इसको print देने के लिए दोस्तों इसको minimize करते हैं, minimize करने के बाद हम इसको new tap open करेंगे, दोस्तों new tap open करने के लिए हम लोग file पे जाएंगे, file प इसके हिसाब से दोस्तों ये for size का paper select करेंगे, उसके बाद ok करेंगे, ok करने के बाद दोस्तों इसमें photo में हम size करेंगे, 1.3 या 1.9 अपने हिसाब से size दे सकते हैं, देख सकते हैं, इसके size के हिसाब से हम 1. regulation देख सकते हैं, 300 है, इसको 1.3 में size को बन देंगे, 1.3 size इसको ok कर देंगे साइज हो गया दोस्तो पासपोर्ट साइज क्या साइज इस साइज को दोस्तों ड्रेगन ड्रॉप करेंगे ड्रेगन ड्रॉप करने के बाद हम इसको पेज में सिलेक्ट करेंगे जैसे हम लोग प्रिंट करेंगे प्रिंट करने के लिए दोस्तों हम इसको सिलेक्ट कर करेंगे दोस्तों रोटेट करने के लिए कंट्रोल टी करेंगे उसके बाद राइट क्लिक करके हम 90 डिगरी इसको रोटेट करेंगे दोस्तों जैसे हम क्लिक किया ओके करेंगे 90 डिग्री रोटेट हो गया बैक करते हैं दोस्तों फिर से यहां से दिखाते हैं यहां अगर देखते हैं यहां से रोटेट करेंगे दोस्तों तो पूरा पेज यह रोटेट हो जाएगा पेज को रोटेट नहीं के बैक करते हैं दोस्तों बैक को सिलेक्ट करने बत कीचे, अल्ट के साथ, दोस्तों, माॉस चलाएंगे, तो ये डवल डवल होते रहेगा, दोस्तों तीन तीन-चीङ हो गया चेडल 10, 12 गया, सेलेक्ट करने ऑद दोस्तों बढराЕТ करते हैं, ये हो गया, 12 जितना भी करते जाएंगे इस सेUlt के साथ दोस्तों उतना copy होते जाएगा Shot हो गया यह ready प्रine position में फाइल में जाएंगे print करेंगे प्रine करने के बाद दोस्तों यहाँ click करेंगे print में जिसे कौन सा printer में आप select करेंगे आपके पास कौन सा printer है उसके हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं जैसे 310, 380, 220, 805 जैसे दोस्तों मेरे पास 805 है तो 805 हम सिलेक्ट किये हैं एपसन का सिलेक्ट करने के बाद यह पेपर साइज सिलेक्ट करेंगे दोस्तों यहां जो पेपर लगाए है वो A4 का साइज का पेपर है यहां दोस्तों पोट्रेट ही रहने देंगे यहां दोस्तों मेटल पे जाएंगे मेटल पेपर जाने के बाद यहां दोस्तों हाई में जाएंगे उसके बाद दोस्तों ओके कर देंगे करने के बात दोस्तों यहां print preview आएगा दोस्तों जैसे टिk करेंगे यह बादर कहां कट रहा है फोटो की नहीं कट रहा उसके हिसाब से देखना पड़ेगा देखने के लिए दोस्तों यह टिक करेंगे तो यहां black border आएगा जहां तक black border नजर आता है वही तक print होगा दोस्तो आगे पीछे होगा तो यह फोटो कट सकते हैं इसके लिए दोस्तो हम लोग टिक मारेंगे टिक करने के बाद यहां हम लोग प्रिंट करेंगे प्रिंट के बाद दोस्तो यह प्रिंट के लिए रेडी है दोस्तो अब क्लिक करेंगे तो प्रिंटर में हमारा प्रिंट ह हो जाएगा दोस्तों ताइए होप दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों अगर पसंद आया तो लाइक शेर